Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे पांच Intraday stocks के बारे में जिन्हें आप कल अपने वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं और उसमें Intraday TRADE ले सकते हैं। साथ ही साथ हम हर एक ट्रेड के पीछे का लॉजिक और एनालिसिस भी डिस्कस करेंगे ताकि हम लोगों को प्रॉपर एंट्री और एग्जिट लेवल का पता चल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो कल के लिए हमारा सबसे पहला Intraday स्टॉक है एमसीएक्स। एमसीएक्स में साथियों बहुत ही सुंदर सा पेनेंट पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। तो ऐसे में अगर यह अपने रेजिस्टेंस को तोड़ देता है, जो कि ये बहुत बार तोड़ने का ट्राई भी कर चुका है, तो तोड़ने के बाद हम लोग इसे बाई करेंगे वन ट्रिपल थ्री पर। हमारा टारगेट रहेगा वन थ्री फोर एट का और हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे वन थ्री टू एट पर, जिससे कि हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो निकल कर आ जाएगा वन इज टू थ्री, यानी कि फाइव पॉइंट का स्टॉप लॉस और लगभग पंद्रह पॉइंट का हमारा टारगेट। और अगर ये अपने इस सपोर्ट को तोड़ देता है नीचे की साइड में, तब हम लोग इसे सेल करेंगे वन थ्री जीरो फाइव पर। हमारा टारगेट रहेगा वन टू नाइन फाइव का और हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे वन थ्री वन जीरो पर, जिससे कि हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो निकल कर आ जाएगा वन इज टू टू। कल के लिए हमारा दूसरा Intraday स्टॉक है ग्रासिम। ग्रासिम में साथियों बहुत ही सुंदर सा ट्रायंगल पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में अगर यह अपने इस रेजिस्टेंस को तोड़ देता है तब हम लोग इसे बाई करेंगे वन थ्री वन थ्री पर। हमारा टारगेट रहेगा वन थ्री टू नाइन का और हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे वन थ्री जीरो नाइन पर, यानी कि हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो निकल कर आ जाएगा वन इज टू फोर, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है। साथ ही साथ जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये लेवल्स इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा है। तो ऐसे में अगर ये लेवल्स टूट जाता है नीचे की साइड में, तो हम लोग इसे सेल करेंगे वन टू नाइन सेवन पर। हमारा टारगेट रहेगा वन टू एट फाइव का और हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे वन थ्री जीरो वन पर, जिससे कि हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो निकल कर आ जाएगा वन इज टू थ्री। तो साथियों कल ग्रासिम में हम लोगों को एक बहुत ही अच्छा खासा ट्रेड मिल सकता है, इसे आप लोग जरूर अपने रडार पर रखिएगा कल। साथियों एक और बात आप लोग ग्रासिम में ध्यान में रख सकते हैं कि ग्रासिम अभी अपने 52 वीक लो के आसपास में चल रहा है। ऐसे में अगर ये सपोर्ट टूट जाता है तो फिर कल ये नया लो भी बना सकता है, जो जनरली वन टू एट फाइव से भी नीचे का होगा। तो ऐसे में हम लोग को ग्रासिम में और भी अच्छा टारगेट मिल सकता है, इस बात को आप लोग ध्यान में जरूर रखिएगा। कल के लिए हमारा तीसरा Intraday स्टॉक है अरबिंदो फार्मा। इसमें साथियों बहुत ही सुंदर सा ट्रायंगल बनता हुआ नजर आ रहा है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। यहाँ पर यह बार बार रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। ऐसे में कल अगर इसका ये वाला रेजिस्टेंस टूट जाता है तो हम लोग इसे बाई करेंगे फाइव थ्री टू पर। हमारा टारगेट रहेगा फाइव थ्री सेवन का और हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे फाइव टू नाइन पॉइंट फाइव पर, जिससे कि हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो निकल कर आ जाएगा वन इज टू टू। साथ ही साथ अगर ये सपोर्ट टूट जाता है नीचे की साइड में, तब हम लोग इसे सेल करेंगे फाइव टू एट पर। हमारा टारगेट रहेगा फाइव टू थ्री का और हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे 530.5 पर, जिससे कि हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो निकल कर आ जाएगा वन is to to. कल के लिए हमारा चौथा INTRADAY स्टॉक है टाइटन। टाइटन में साथियों बहुत ही खूबसूरत सा पेनेंट बनता हुआ नजर आ रहा है, तो कल इसमें हम लोगों को आइदर साइड मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अगर इस पेनेंट का ब्रेकआउट ऊपर की तरफ आता है अपने रेजिस्टेंस को तोड़ते हुए, तो हम लोग इसे बाई करेंगे 2151 पर। हमारा टारगेट रहेगा 2170 का और हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे 2145 पर, जिससे कि हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो निकल कर आ जाएगा वन इज टू थ्री। साथ ही साथ अगर टाइटन अपने इस सपोर्ट को तोड़ देता है नीचे की तरफ, तो हम लोग इसे सेल करेंगे 2133 पर। हमारा टारगेट रहेगा 2115 का और हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे 2140 पर, जिससे कि हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो निकल कर आ जाएगा वन इज टू टू पॉइंट फाइव। हमारे आखिरी INTRADAY स्टॉक के ऊपर जाने से पहले अगर आपने अभी तक यह वीडियो देख लिया है तो इस वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत ही मेहनत से मैं आपके लिए ये सारे INTRADAY स्टॉक खोज करके लाता हूँ। तो साथियों कल के लिए हमारा पांचवा INTRADAY स्टॉक है इप्का लैब। इप्का लैब में भी साथियों बहुत ही सुंदर सा ट्रायंगल बनता हुआ नजर आ रहा है, जैसा कि आप लोग देख ही रहे हैं। ऐसे में अगर ये रेजिस्टेंस टूट जाता है, जहां पर यह बार बार रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, तब हम लोग टूटने के बाद इसमें बाइंग करेंगे। 876 पर हमारा टारगेट रहेगा डबल एट फोर का और हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे 872 पर, जिससे कि हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो निकल कर आ जाएगा वन इज टू टू। साथ ही साथ अगर ये वाला सपोर्ट टूट जाता है नीचे की साइड में, तो हम लोग इसे सेल करेंगे 864 पर। हमारा टारगेट रहेगा 855 का और हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे 867 पर, जिससे कि हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो निकल कर आ जाएगा वन इज टू थ्री। तो साथियों ये पांचों स्टॉक आप कल अपने वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं INTRADAY करने के लिए, और आई होप कल आपको इसमें बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हो। लेकिन आपको एक बात जरूर ध्यान में रखना है कि आप लोग TRADE में एंट्री तभी लीजिएगा जब प्रॉपर ब्रेकआउट आ जाए। मेरा हर एक intraday analysis 15 मिनट कैंडल पैटर्न पर रहता है, तो ऐसे में कम से कम 5 मिनट का कैंडल को फुल क्लोजिंग हो जाने दीजिएगा, तभी आप लोग TRADE में एंट्री लीजिएगा, जिससे कि आपको परफेक्ट TRADE मिले। हो सकता है कोई TRADE छूट जाए, लेकिन उससे कोई दिक्कत का बात नहीं है। यहाँ पर हमारा मेन एम है कि हम लोग अपने कैपिटल को सेव रखेंगे, ठीक है। INTRADAY में भी सबसे जरूरी बात यह है कि हम लोग अपने कैपिटल को किस तरह से बचा करके रखते हैं। एक दो TRADE छूट जाता है तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रॉपर ब्रेकआउट के बाद ही आप लोग एंट्री लीजिएगा। और ट्रेडर्स, ये पांच स्टॉक मैंने आज के INTRADAY सेशन के लिए प्रोवाइड किया था, तो आप जरूर बताइएगा कि आपने इन पांचों में TRADE लिया था या फिर नहीं लिया था, और कमेंट सेक्शन में ये भी बताइएगा कि आपको इन पांचों में आज कितना प्रॉफिट हुआ है। साथ ही साथ अगर आपको हमारी एनालिसिस अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और ऐसे ही डेली INTRADAY वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल द MARKETVERSE को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ लास्ट में एक और सजेशन है कि अगर आप INTRADAY ट्रेडिंग में बिगनर हैं या फिर आपका कोई भी TRADE में कुछ गलतियां हो रही हैं, तो आप ये वाली वीडियो जो आपके स्क्रीन के ऊपर अभी सजेस्ट हो रही है उसे चेक कर सकते हैं। आई होप आपको इस वीडियो से थोड़ा बहुत हेल्प मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।